हेलो फ्रेंड्स, मैं दीपिका Gujral आपका अपने चैनल स्टडी Gujral में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बीए फोर्थ सेमेस्टर का एक इंटरेस्टिंग प्ले करवाने जा रही हूँ जिसका नाम है मंकी पा। इसमें राइटर ने भाग्य के बारे में बताया है कि भाग्य में जो लिखा होता है वही होता है, वह कभी नहीं बदलता। The Monkey Paw is a beautiful play written by W.W. Jacobs. The main theme of the play is to show that fate is all powerful. Monkey Paw एक ब्यूटीफुल प्ले है जिसे W.W. Jacobs ने लिखा है। यह इस थीम पर आधारित है कि भाग्य जो है वो महान है, वो पावरफुल है, वो शक्तिशाली है। एवरीथिंग is predestined, जो कुछ होना है वह पहले ही लिखा होता है। If man try to change his destiny he invite trouble. अगर कोई व्यक्ति अपने भाग्य को बदलने की कोशिश करता है तो वह मुसीबत को गले लगाता है, वो मुसीबत को इनवाइट करता है। Major Maury is a friend of the White family. Major Maury White family का फ्रेंड है। यहाँ पर वाइट फैमिली का मतलब है कि जो वाइट फैमिली है वो इनका सरनेम है, वो उनका दोस्त है। One evening he visit them, he tells them stories, he take out a monkey paw from his pocket. एक दिन मेजर मॉरी अपने फ्रेंड वाइट फैमिली के घर आते हैं। वे उन्हें अलग-अलग तरह की स्टोरीज बताते हैं। वो उन्हें अपनी पॉकेट में से निकाल कर एक मंकी पा दिखाते हैं। वे कहते हैं कि it has magical power, इसके पास जादुई शक्तियां हैं। He says that an Indian fakir put a spell on it. Major Maury ने कहा कि ये मंकी पा जादुई शक्ति वाला है, इसे एक भारतीय फ़कीर ने, इंडियन फ़कीर ने मंत्र फूंक कर दिया है। Now it can fulfil three wishes of three different person. अब उसने कहा कि ये मंकी पा तीन अलग-अलग लोगों की अलग-अलग विशेस को पूरा करता है। But he warned that the fulfilling of wishes would have serious result. अब यहाँ पर उसने उनको वॉर्न भी किया, वाइट फैमिली को सावधान कर किया कि ये जो मंकी पा है ये विशेष तो पूरी कर देता है, लेकिन हो सकता है कि जो आपकी विशेष हो उसके सीरियस रिजल्ट आए, वो अच्छी भी हो सकती है और बुरी भी हो सकती है। Mister White take the paw from him. और मिस्टर वाइट ने उनसे वो पा ले लिया। Mister White wishes two hundred pound. यहाँ पर जो मिस्टर वाइट है वो टू हंड्रेड पाउंड की विश करते हैं, क्योंकि उनके पास इतना कर्जा होता है, उन्होंने देना है कर्जा, इसीलिए वो टू हंड्रेड पाउंड्स की विश करते हैं। नथिंग हैपन्स इमीडिएटली। अब एकदम से उनकी ये विश पूरी नहीं होती, तो जो हर्बर्ट है, जो उनका बेटा है, make fun of the pa, और वह उस पा का मजाक उड़ाता है। वो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं होता, किसी चीज़ से किसी की विश नहीं पूरी होती। After that he got to his firm for work. अब जो हर्बर्ट है उनका बेटा, वो ऐसा कहकर अपने फर्म काम के लिए चला जाता है। Where he is caught by fly wheel, जहाँ पर वो उस मशीन के बीच में आ जाता है एंड डेड, और मर जाता है। Mister White get two hundred pound as compensation. अब मिस्टर वाइट की यहाँ पर विश पूरी हो जाती है, उनको टू हंड्रेड पाउंड्स मिल जाते हैं, लेकिन उनका जो लॉस है वो ज़्यादा है क्योंकि उसका एक ही बेटा था जो मर चुका है। Thus they get their wish fulfilled but at the cost of his son death. उनकी विश तो पूरी हो जाती है लेकिन उनके पुत्र की जो मृत्यु हो जाती है। In their second wish they want Herbert come back. क्योंकि वे बहुत ज़्यादा दुखी हैं इसलिए वो सेकंड विश करते हैं कि उनका जो बेटा है वो वापस आ जाए। In their second wish they want Herbert come back. He comes but as a spirit. अब उनका, उनकी दूसरी विश भी पूरी होती है, उनका बेटा वापस तो आ जाता है लेकिन एक स्पिरिट की तरह आता है, भूत बनकर आता है, जिससे वे डर जाते हैं। In their third wish they want Herbert go back to his grave. अब वो अपनी थर्ड विश मांगते हैं कि उनका जो बेटा है, उनके बेटे की जो स्पिरिट है वो वापस अपनी कब्र में चली जाए। Thus their all wishes are fulfilled but at a great loss. अब उनकी जो तीन विशेज होती हैं वो पूरी तो होती है लेकिन उनका लॉस जो बहुत ज़्यादा होता है। In the end Mister White and his wife become very sad and even regret. अब प्ले के आखिर में बताया गया है कि जो मिस्टर वाइट और मिसेस वाइट होती है वो बहुत ज़्यादा उदास हैं, दुख से भरे हुए हैं। Thus the play is full of mystery and horror. हम इस प्ले को कह सकते हैं कि ये मिस्ट्री से भरा हुआ है और हॉरर से भरा हुआ है।